जैसा कि हमारे साथी रंजीत बर्मन साहब ने लिखा है, मास्टर, बंगाल में गुरुजी को मास्टर बोलते हैं। मेरा एक क्वेश्चन है, बहुत लोग बोलते हैं, मेरे दोस्त भी, कि तू तो ए एल पी है, एक ड्राइवर है ट्रेन का, तुझे अच्छी लड़की नहीं मिलेगी शादी के लिए, बहुत डिमोटिवेट करते हैं। सॉल्यूशन के बारे में बोलिए एक वीडियो। कोई बात नहीं, इसके ऊपर एक वीडियो बनाते हैं। ऐसी प्रॉब्लम मुझे दो तीन जनों ने और पहले भी बताई थी, तो इस वीडियो में सबकी शिकायत का निराकरण कर दिया जाएगा और किसी भी प्रकार से डिमोरलाइज होने की ज़रूरत नहीं है, सब काम अच्छा होगा। आप ये वीडियो देखिए, इसमें सारी बातों का समाधान मैंने विस्तार से कर दिया है और फिर कोई कंफ्यूजन बाकी नहीं रहेगा। तो <clears throat> देखते हैं वीडियो। और भी वीडियो देखने के लिए आप प्लेलिस्ट में जाइए और सभी वीडियो देखिए। ऑडियो सुनने के लिए khabri app पे जाइए, जिसका link मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। आइए तो देखते हैं वीडियो। नमस्कार। तो फिर जो अपने ये रंजीत भैया ने लिखा है कि हमको <laughs> कैसी लड़की मिलेगी या अच्छी मिलेगी कि नहीं मिलेगी, तो उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। <clears throat> और दूसरी चर्चा ये भी करेंगे कि running staff का वैवाहिक जीवन किस प्रकार आपको टैकल करना चाहिए, थोड़ी गाइडलाइन मैं बताना चाहूँगा। वो माने या ना माने फिर वो आपके हाथ की बात है, लेकिन मेरा बताने का फर्ज है तो मैं सोचता हूँ को बता देता हूँ आपको। तो पहले तो इन्होंने इनको जो गलत फहमी का शिकार हो गए ये, यानी कि कई लोगों ने इनको भड़का दिया है कि भाई आप running staff में हैं, loco पायलट हैं रेलवे के, इसके लिए आपको शादी करेंगे तो अच्छी लड़की नहीं मिलेगी। ये सर्वथा गलत बात है। आपको एक से एक बढ़ के अच्छी लड़की मिलेगी, पढ़ी लिखी लड़की मिलेगी, कोई दिक्कत नहीं है। सरकारी नौकरी वाले <laughs> मिलते कहाँ हैं आजकल। तो आप इस बात को पूरी तरह दिमाग से निकाल दीजिए कि आपको अच्छी लड़की नहीं मिलेगी, अच्छी ही मिलेगी। बात होती है आगे चल के कि आप जब भी शादी करने वाले हैं, क्योंकि क्या है कि शादी का ऐसा है कि वो तो जीवन में एक बार होती है और उसको निभाना, जिंदगी भर निभाना है। तो आप जब भी शादी करें, running staff वाले की खास बात कर रहा हूं, तो पहले से ये बता दें आपके ससुरा वालों को, या जिस लड़की से आप शादी कर रहे हैं या जिस लड़के से शादी कर रहे हैं कि भाई मैं रेलवे में loco पायलट हूं और मेरी नौकरी का जो है वो हिसाब किताब इस प्रकार रहेगा। एक दिन बाहर रहते हैं, एक दिन घर पे रहते हैं, एक दिन बाहर, कभी कभी दो दिन भी बाहर हो सकता है। और आने जाने का कोई टाइम फिक्स नहीं है, छुट्टी का कोई टाइम फिक्स नहीं है। कभी कभी ऐसा होता है कि कुछ विशेष फंक्शंस होते हैं और आपके पास छुट्टी है, बहुत छुट्टियां मिलती है, लेकिन छुट्टी जब चाहे तब नहीं मिल पाती है। तो वहां पे क्या फिर डिस्प्यूट खड़ा होता है, आपस में झगड़ा वगैरह होता है।
तो आप पहले से ही इस बात का डिसाइड कर लें कि भाई हमको हमारा नौकरी का जो है हिसाब किताब अनशंट है, यानी अनशेड्यूल्ड नौकरी है, तो आपको अगर वो स्वीकार हो तो आप शादी कीजिए, नहीं तो कोई बात नहीं। तो ऐसा आप पहले से बात कर लीजिए। अगर बात नहीं करेंगे तो बाद में प्रॉब्लम्स खड़े होते हैं, काफी ज्यादा प्रॉब्लम्स हो जाते हैं। कभी कभी हैं, किसी किसी केस में ऐसे प्रॉब्लम होते हैं। अभी हमारे यहाँ पे एक असिस्टेंट लोको पायलट था, तो उनकी वाइफ जो है दिल्ली में मतलब नौकरी करती थी, वो भी सरकारी नौकरी। तो उनकी सगाई हो गई, दो तीन साल तक वो भी बढ़िया फोन पे बात करते रहते थे एक एक घंटे तक। मैंने बोला इतना क्या बात करते हो, बोले साहब नए नए हैं। ठीक है, मैंने कोई बात नहीं, अच्छी बात है। <laughs> तो बाद में उनकी शादी हो गई तो वाइफ ने ना बोल दिया भाई मैं नौकरी छोड़ के इधर नहीं आऊंगी। अब वो वहां रहती है, यहाँ रहते हैं, तो सारी जिंदगी बस ऐसे ही चलता रहेगा। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर आप running staff में नौकरी करना चाहते हैं ठीक ढंग से, तो दो चॉइस है आपके पास में, या तो आप पैसा कमा लीजिए या फिर आप family life को जीवन की तरह जिए, मतलब family life को ठीक तरह से जी लीजिए। तो दो चॉइस है, आप family life को अच्छी तरह से जीना चाहते हैं या फिर आप रोकड़ पैसा बनाना चाहते हैं, बैलेंस करना चाहते हैं, करोड़पति बनना चाहते हैं। दोनों चॉइस है आपके पास। जैसे आपने ऐसी महिला से शादी किया, लड़की से, सॉरी लड़की से शादी किया है कि आपका <clears throat> वो भी सरकारी नौकरी में है या जो भी नौकरी है, तो कोई ये नहीं चाहेगा कि मैं नौकरी छोड़ दूं, पैसा तो सबको ही अच्छा लगता है। लेकिन क्या running staff की नौकरी अनसंट नौकरी है। अभी क्या होगा कि जैसे आप सुबह आए, रात की नौकरी आके सो गए और रात को देर से दस ग्यारह बजे फिर आपका कॉल आ गया, फिर आपको जाना पड़ेगा, तो फिर आपके घर में झगड़ा होगा, फिर ये क्या है अभी आए फिर वापस चल दिए। फिर जब आगे चल के बच्चों का पढ़ाई लिखाई का हिसाब किताब आएगा, बच्चों का कोई प्रॉब्लम होगा, कोई बीमार हो गया तो बच्चों को कौन संभालेगा। वाइफ बोलेगी मैं भी नौकरी जा रही हूँ, हस्बैंड बोलेगा मैं भी नौकरी जा रहा हूँ, तो फिर बच्चों की पढ़ाई का, बच्चों का प्यार का, सब वो प्रॉब्लम्स हो जाते हैं। तो आप अपने हिसाब से चॉइस कर लीजिए। हाँ, लेकिन किसी किसी को क्या होता है, पैसा बहुत प्यारा होता है कि भाई हमारे पास भी बहुत बढ़िया मकान हो, कार हो, सब कुछ हो हमारे पास सुविधाएं, तो फिर उनको ये करना चाहिए। अलग अलग रहेंगे तो चलेगा, कोई बात नहीं दोनों, लेकिन उनके पास पैसा काफी बन जाएगा। और जिसको फैमिली के साथ में कम पैसे में ही अपनी को जिंदगी गुजारनी है, तो वो फिर वाइफ को समझाए कि भाई आप नौकरी मत कीजिए, मैं नौकरी कर रहा हूँ। तो इस प्रकार आप लोग अपना एडजस्टमेंट खुद से तय कर लीजिए पहले से ही, क्योंकि क्या इसमें बहुत प्रॉब्लम होता है बाद में आगे चल के। तो हमारे कुछ स्टाफ वाले ऐसे हैं जिनके सरकारी नौकरी करती थी, उनकी वाइफ जैसे टीचर वगैरह में होती है, तो बहुत प्रॉब्लम्स होते हैं बच्चों को संभालने के और घर में काम काज, फिर कहीं जाना है तो रात को जैसे वाइफ तो नौकरी से आ गई और आपका कॉल आ गया तो आपको ड्यूटी जाना पड़ेगा, कहीं पार्टी में जाना, और छुट्टी का क्या बड़ा प्रॉब्लम रहता है, कभी जरूरत होती है नहीं भी मिलती है, तो ये सब एडजस्टमेंट करना पड़ता है।
तो मैंने आपको ये प्रॉब्लम जो भाई साहब ने पूछी थी उस प्रॉब्लम का भी इलाज बताया और कैसा आपको शादी का जो है किस प्रकार से जीवन आपको गुजारना है, अंडरस्टैंडिंग किस प्रकार रखनी है, ये बात भी की। तो आपको ये बातें कैसे लगी आप कमेंट करके अवश्य बताएं। और भी वीडियो देखने के लिए आप चैनल पे जाएं, प्लेलिस्ट में जाएं और सभी वीडियो देख लें एक एक बार, तो आपका नॉलेज भी पावरफुल हो जाएगा। और कुछ लोग ने बोला khabri app नहीं मिल रहा, उसका link मैं इसके डिस्क्रिप्शन में डालता ही हूँ हर एक वीडियो में, तो आप उसमें जाके khabri app के भी जाके अच्छे अच्छे ऑडियो सुन सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।